अब ब्यास दिया घतेराइडी लिखा हुऊ है कि इक पास शित्र में चक्री चत्रफुज दिया गया ए बीसिडी भुजा के आदि-एवि है वो ई तक बढ़ाई गई ए ठीक है तो बहसकोर में क्या निकालना थी भी हमें प्रवाइब कितना हो जाएगा तो यह कितने कोण आ जाएगा यह हमारा कोण के बराबर होता है ठीक है तो इसका कोण का मान कितना हो जाएगा अच्छीस चीट के बराबर हो जाएगा एक से खंद तो इस तरह से सवाल हमारा होगा कोई भी डाउट हो पूछ लेडा ठीक है चले ने कोशन देख लेते हैं कहार है कह रहा है कि पारश्चित्र में यह दिया गए एट इभी सीडी पास चित्रम क्या दिया है हमारे पास A, B, C, D, क्या करा है एक बी, C, D, चक्रिचत्रम दिया गया है जबकि A, B A, B समांतर है, C, D के तो निम्लेकर कतनों को पूरा कीजिए हमारे इसमें सवाल लेखना है क्या करा है कि अगर A, प्लस D कौण आप प्लस D एक्सवस्र औरक तर एक क्यों कि वह समानाथ डी इस ए तो यह कॉर कैसे होनगे तो यह कॉर कैसे हैं तो ये मतल है अंता है कॉन और कॉंसा है अंता है क्उनुद्ध 스Sabra чकरी चत्र बोज नहें होते हैं तो कैसे यह कोंड नहीं सामने का होते है Michigan इंहुंकि प्रद बनीवे प्रद बने गुए नंफे हो जाएगा है यह कोंड कैसे कई सब्सक्र leverage क्या इसलिए क्ता है प्रद करिया है तो यह प्रद कि यह कीसा है यह कोण कैसे है यह कोण कैसे है चक्रिय चत्रवोज है ठीक है फिर कैया रहा है कि A बराबर कोण B क्योंकि A भी प्लस के D अब दो A प्लस के D बराबर कितना हो जाएगा यह हो जाएगा हमारा 180 थीक है इस तरह से इसके अंसर होगो कोई भी डाउट हो रबन वस्पाइब करें पूँशकते हैं चली ने कोस्तर हम से कहा रहा है कहा रहा है कि पार्ष चित्र में बिंदु ओब्रत का केंदर है यद जीवा AC यद जीवा क्या है दिए AC और BC तो ABC तथा ACB और APB का मान ग्याद करो अब जरह हैं समझें यह हमारा क्या होगा यह हमारा क्या बन क्या देखो आप यह क्या होगा यह इक रहुत है जब हमारे पास ay ABC उंहाँ आप यह मालूम है यहां पर जो हमारे पास यह बना हुआ है C वाला कोड और हमार पास पहों सों बना हुआ है ॐ वाला कोण ख़्हे कितने वोगे यह कैनस से बने कर खोर कितने होंगे यह 50 ॉ यह नभगेगगो तो कितना उजा चरम होगा एक अस्ति हो जाइगा थिक है तो हमाँ पास यह 50 निकला आए तो लिख दें कहा लिख दें कोड़ ACB चक्री शेत्र होज़े तो क्या होगे ACB 90 यांस का और APB कोड़ APB बराबर 90 यांस के क्यों अब 90-90 क्या हो जाएगा ये जुड़ जाएगा ये 90-90 कतना हो जाएगा 180 हो जाएगा क्योंकि आर्द ब्रत पर यहाँ लिखें क्या लिखें समकोड कैसा होता है समकोड होता है हमें मालों यह किस पर बने अर्द ब्रत कोड बने तो ये 90 होगा ये भी 90 हो जाएगा हमसे पूचा C90 का है हमसे क्या पूचा गया हमसे पूचा गया CACB APB ACB 90 मान गयात की दिए तो देखो अब यहाँ पर देखो ये क्या हो जाएगा ये क्या हो जाएगा ये कर माताünden देखें यहाँ पर राभर 27-20 जब यह 90 हो गए तो यह बिखेंगा तो देखो यहां पर अब कोण सी आपकर इमाल कितना हो गए अभाइब 50 ठीक है अब हमार पास A plus के A अप प्लस के B तो यहाँ पर यह कितना हो जाए कौड A प्लस के कौड B मतलब यह कितना निकल गया है यह कितना हो जाएगा 45 पतला है जब भाई यह 90 हो गया यह कौड 90 हो गया तो यहाँ पर यह वाला थिरूज लेंगे यह क्या हो जाएगा तो हमाँ पास क्या पता लग गया हमारा A C B पता चल गया है A C B C का कोण कतना आ गया 90 आ गया आँ पास A P B यह भी पता चल गया है अब हमें सबी कोड पता चल गया तो हमान गया आद कीजिए तो 90-90 हो जाएं कि क्या हो जाएं कि हमारा 180 हो जाएं कोई पूछे तो क्या बता सकते हैं यह 90-90 मिलके A C B B का मोड निकल गया कोई भी डाउट है तो ब्रत पर बिंद C और D इस प्रकार है कि कोण C A B 30 C A B 30 और A B 40 तो C A C A D और C B B D का मान गयात कोई अब देखो यहाँ पर A C B क्यो अर्धवरत पर बना कोण तो हमें मालूम है जब अर्धवरत पर कोण बना तो यह भी कितना हो जाएगा 90 हो जाएगा तो यहाँ पर क्या जाएगा C A B हमारा दिया गया है, तो कोण A C B, बरावर कितना दिया है, 90 है, तो कोण A D B, बरावर यह भी क्या हो जाएगा, आँवाँ पर C A B दिया गया है, कोण C A B, बरावर कितना दिया है, 30 दिया गया, A B D, कोण A B D, बरावर यह कितना दिया है, 40 अं है C A D C A D के मान और हमाँ पास क्या पूछा है B A D का मान यह पूरे का मान पूछा गया देखो अब हमाँ पास देखो 30 यह हो गया अब यहां पर कतना रह गया देखो 90 तीस कितना हो गया कि अब वह अगदon 9,ha 13 तो यहां केतना प्चा गया देखो 50 80 थीख तो हमाँ पस देखो क्या कहता है आप पूरा कॉड कETना हो गया पचास ती अशी तो यहां क्या लेतने हमलेकिते हैं कोड कॉड C A D बराबर केतना कोंड C A D तो यह 5094 989 हो गया आप यह पूछहेंगे तो क्या हो जाऊगा कोंड कौंसा पूछा कोंड CB D 16 16 16 यह कोंचा था तो मmm theor आमने Guru आए आ जा आगा हमारा अंतर कोई टाउट पूछ जैंना तिरों यूसे देख सकते हैं अरद तुम्हें कोण यह 90 हो गया अब यह हमें मालूम है यह क्या हो जाएगा तो हमाएं कोण पी और क्यू का मान ग्याद करना है अब यहां समझें जब यह चक्री चत्र जमन गया सीधी बात है अब कोण अगर 85 है उन्हें आप देखो 85 है तो यह कोण कितना होगा इसका सम्मों कोण होग सेघाल हम एक संसी मान होता है तो कौण पिंच्छी है तो यह कितने होगा 95 होगा जोड़ो 55 10 10 अब 10 10 8 18 60 जब यह 80 होगा तो यह कितने होगा जब जह 80 हो गया है यह कितने होगा है यह कोन माना हो गया है सब्सक्राइब सकते हैं 25 मेंगो मुझका क्यों को मताव सकते हैं पिच्छ रमाल गया, इस तरह से काल सकते हैं बहुत इस प्रोषन था, चलिए ने ने पोषन देख लेते हैं, आप क्या करा है, पाउच चत्र दिया गया, दो ब्रत दिया गया, दूसरे को, बंदों को P, अब Q पर पिच्छ करते हैं, तो शक्रिये चत्र गोई, A, B, Q, C, अब पूंसा B P Q D इस प्रकार है कि A P A P B और C Q D रहाखान ने तो A 95 पर दिया है और C का आमान 80 दिया है अब हमान मालूम देखो A C या ऐसे कर आए A P Q C अब हमालम देखो A है तो कोण Q का मान कितना हो जाएगा देखो 95 है तो यहां कितना रा जाएगा यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 85 कितना हो जाएगा यह 85 जोड़ो 55 10 10 अब कोण यह 80 है तो यह कितना हो जाएगा हमारा हमारा तो थे इन्या थे就到 प्लाव, क्यों इक रहा है? सब्सक्राइब गर ठीक बन देने प्लाभ का जाएगा? सब्सक्राइब का खाएेगा? मुझा सकते हैं इन कोड़ों का मान कितना होता है अग्सशी होता है तब जोड सकते हैं देखो पांच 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 दस आवाट अठारा एकससी हो गया तो किसी भी तरह से कोई दिक्कत वाली बात उसमें है नहीं तो इस तरह जो मान पूंच आप लिख सकते हैं कर देखो किया क्या पूछा था हमारे पास होगा था कौण B का मान तो लिखो कौण B बराबर तो कौण B का मान के तना आ गया हमारा 55 है 85 है फिर कोड़ यहाँ पर दिया गया कोड़ डी का मान ठीक है तो यहाँ पर कोड़ हमारे पास देखो यहाँ पर कोड़ D का मान तो कोड़ D का देखो, कितना दिया गया, कोड़ D बरावर कितना दिया गया है अलपस, सव दिया गया, अब कोड़ क्या मुझा है, A, P, Q, तो P का, कोड़ A, P, Q, अब P का मान कितना गया, कोड़ A, P, Q, A, P, Q का मान कितना हो गया, सव हो गया, अब क् यहां पर पच्चान पर गया है, तो इस तरह से उसका आंसर हो जाए, कोई भी डाउट हो, सबी का आंसर में बता दिए, चलिए ने कोशन देख लेते हैं, कोई भी डाउट हो, चलिए ने कोशन क्या कहरा हम से, नेकोस हमसे कह रहा है, क्या कह रहा है, ठीक है, नेकोस हमसे कह रहा है, यह कह रहा है, कि एक चित दिया गया है, क्या कह रहा है, कि A, B, C, D, एक क्या है, चक्री चतर बोजाए, अगर हमाँ पास कहा है, अगर कोण C का मान कितना दिया है, X दिया है, तो A का मान 2X है, तो X का मान कि हम ने एक सिह न कोड ी मप्लिस कि बड़ाएक सिर्णा करना होते हैं साटन्स एही आंसर हो जाए इस तरह से हमारे चेप्टर क्या हो गाई है तो फिर मिलते नेक्स में तो धन्माद आप वीडियो की लाइक से जिरूर करें